Hey guys, welcome back to the channel. Channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं DK SHIVAKUMAR के बारे में। ये नाम जो आप आजकल सुन रहे हैं, आईएनसी यानी कि इंडियन कांग्रेस पार्टी के प्रेसिडेंट हैं, अध्यक्ष हैं और कर्नाटक के चुनाव जीतने के बाद इनका रोल इस जीत में बहुत ही अहम माना जा रहा है। तो आज चलिए इनके बारे में जानते हैं, इनकी लाइफ के बारे में, इनके पॉलिटिकल करियर के बारे में जानते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। DK Shivakumar Karnataka Pradesh Congress committee KPCC के वर्तमान अध्यक्ष हैं, प्रेसिडेंट हैं और वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस राजनीतिक दल के एक दीर्घकालिक विधायक भी हैं। डीके यानी कि Doddalahalli Kempegowda Shivakumar, जिनका जन्म हुआ 15 मई उन्नीस सौ बासठ को। संक्षेप में जिसको हम DK शिवकुमार के नाम से जानते हैं, डीकेशी के नाम से भी जानते हैं, और जो उन्नीस सौ नवासी से सात बार निर्वाचित विधायक भी हैं। वे कई बार मंत्री के रूप में भी चुने गए हैं। उन्होंने कई विभागों को संभाला है, जैसे कि ऊर्जा, शहरी विकास, गृह आदि। DK शिवकुमार अपनी गतिशीलता के लिए जाने जाते हैं और कांग्रेस पार्टी के पावर हाउस हैं। वह कनकपुरा निर्वाचन क्षेत्र से विधानसभा के सदस्य हैं और वर्तमान में कन-, कनकपुरा निर्वाचन क्षेत्र से 2023 के आसन विधानसभा चुनाव के लिए फिर से चुनाव लड़ने के लिए कांग्रेस का टिकट इन्होंने प्राप्त किया और जीते। शिवकुमार का जन्म कर्नाटक के बेंगलोर के पास कनकपुरा के कैंपागौड़ा और गौरम्मा के घर हुआ। वह वोक्कलिगा समुदाय से ताल्लुक रखते हैं। उनका एक छोटा भाई डीके सुरेश है, जो एक राजनेता भी हैं। शिवकुमार ने उन्नीस सौ तिरानवे में उषा से शादी की और उनकी दो बेटियां ऐश्वर्या और आभरण और एक बेटा आकाश है। उनकी सबसे बड़ी बेटी की शादी कैफे कॉफी डे के संस्थापक जी सिद्धार्थ के बेटे अमर्त्य से हुई है। DK शिवकुमार की शिक्षा योग्यता की अगर हम बात करें तो DK शिवकुमार के पास Karnataka state open university Mysore से पॉलिटिकल साइंस में मास्टर डिग्री है। श्री जगत गुरु रेणुकाचार्य कॉलेज बेंगलुरु से कला स्नातक पूरा किया इन्होंने और कर्नाटक राज्य मुक्त विश्वविद्यालय मैसूर से राजनीति विज्ञान में मास्टर ऑफ आर्ट्स यानी कि एमए पूरा किया। विद्यावर्धक बेंगलुरु से इन्होंने अपनी 10वीं और 12वीं कक्षा की एजुकेशन जो है वो हैदराबाद कर्नाटक एजुकेशन सोसाइटी बेंगलुरु से पूरा किया। शिवकुमार कर्नाटक के सबसे अमीर राजनेताओं में से एक हैं। 2023 में चुनाव के लिए अपना नामांकन दाखिल करते समय उन्होंने 1413 करोड़ रुपए की कुल संपत्ति घोषित की और जबकि 2018 के विधानसभा चुनाव के दौरान उन्होंने 840 करोड़ प्लस की संपत्ति घोषित की। यह पिछले पांच वर्षों में 573 करोड़ से अधिक की वृद्धि है। उनके माता-पिता के 3 साल तक कोई संतान पैदा नहीं हुई, इसीलिए वे शिवल थप्पा मंदिर गए और भगवान शिव से एक बच्चे के लिए आशीर्वाद के लिए प्रार्थना की, जिसके बाद उन्हें उनके एक लड़का हुआ और उन्होंने भगवान के नाम पर बच्चे का नाम शिव कुमार रखा।
वो अपने कॉलेज के दिनों में राज्य संघ के सचिव चुने गए थे। वह पाठ्येतर गतिविधियों के लिए अपराज्य सभाओं के साथ एक सक्रिय खिलाड़ी बने रहे। खेल में स्कूल का प्रतिनिधित्व किया और बहुत कम उम्र में ही टीम नेतृत्व विकसित हुआ। अगर इनके पॉलिटिकल करियर की बात करें तो अभी फिलहाल 2023 में जो कर्नाटक का चुनाव जीता है कांग्रेस, उसमें इनका बहुत ही अहम जो है योगदान रहा। कनकपुरा निर्वाचन क्षेत्र से ये जुड़े हुए हैं। 2018 के चुनाव में, राज्य के चुनाव में वह कनकपुरा से चुने गए थे और सिंचाई और चिकित्सा शिक्षा मंत्री बने थे। वहीं अगर हम थोड़ा पीछे और देखें तो 2013 से 2018 तक उन्हें सथानूर से विधायक के रूप में फिर से चुना गया और फिर श्री सिद्धारमैया की सरकार के तहत ऊर्जा मंत्रालय की भूमिका भी इन्होंने सौंपी गई इनको। 2004 में इन्होंने सथानूर से एक विजेता को फिर से विधानसभा चुनाव में उतारा। 2002 में ये शहरी विकास मंत्रालय के प्रभारी बने रहे और कर्नाटक राज्य नगर योजना बोर्ड के अध्यक्ष भी बने। 1999 में इन्होंने एस एम कृष्णा को राज्यसभा सीट के लिए चुनाव के लिए लड़ने के लिए राज़ी करने में एक प्रमुख भूमिका निभाई और पूरे खेल को बढ़ाया। विधानसभा चुनाव में एक से अधिक सीटों के साथ एक अपराज्य विजेता के रूप में उभरने में भी मदद की। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब श्री वीरेंद्र पाटिल को अपने खराब स्वास्थ्य के कारण मुख्यमंत्री के पद से हटना पड़ा तो उन्होंने श्री एस बंगारप्पा को उत्तराधिकारी के रूप में चुने जाने में भी प्रमुख भूमिका निभाई और इनको समर्थन किया। उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ बानवे तक मंत्री बर्थ, जेल, होमगार्ड राज्य मंत्री के रूप में चुने गए। उन्नीस सौ नवासी में इन्होंने बैंगलोर ग्रामीण जिला पंचायत के सदस्य के रूप में भी काम किया है और बाद में इन्होंने कांग्रेस पार्टी के भीतर राजनीतिक प्रतिद्वंदियों द्वारा रची गई एक राजनीतिक साजिश का सामना भी किया। उन्नीस सौ नवासी में इन्होंने कांग्रेस के टिकट से वंचित कर दिया गया इन्हें और उन्नीस सौ सतासी की बात करें तो ये सथानूर विधानसभा क्षेत्र में एक निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में इन्होंने चुनाव लड़ा। सत्ताईस साल की उम्र में विधायक के रूप में चुने गए ये। उन्नीस सौ पिचासी में जनता पार्टी के राजनीतिक दिग्गज श्री एच डी देवेगौड़ा के खिलाफ सथानूर निर्वाचन क्षेत्र में कांग्रेस द्वारा विधायी चुनाव में इन्हें पार्टी के उम्मीदवार के रूप में चुना गया और एक छोटे से अंतर से ये हार गए थे। ये इनकी पहली हार थी और उसके बाद सारी जीत ही जीत। DK शिवकुमार की उपलब्धियों की बात करें तो ये 30 वर्ष की अल्पायु में दिवंगत मुख्यमंत्री श्री बंगारप्पा के नेतृत्व वाली सरकार में मंत्री बने। इन्होंने होमगार्ड और जेलों के गृह देखभाल विभागों के राज्य मंत्री के रूप में भी कार्य किया है। कैबिनेट उप समिति के अध्यक्ष के रूप में इन्होंने राजीव गांधी युवा शक्ति संगठन को तैयार करने और शुरू करने, रैलियों में सक्रिय होने और युवाओं को ग्रामीण विकास और सामाजिक कार्य करने के लिए सशक्त बनाने में एक प्रमुख भूमिका निभाई है। उन्होंने के आर मार्केट फ्लाईओवर के निर्माण सहित कर्नाटक के लिए अंडरपास और फ्लाईओवर की योजना बनाने में भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 2013 से 2018 में उन्होंने कर्नाटक में ऊर्जा मंत्रालय संभाला, जो लंबे समय से मंदी में था। डीकेएस ने पावागड़ा तुमकुर में भारत के सबसे बड़े सौर ऊर्जा संयंत्र का निर्माण भी शुरू किया। बेलारी और बिहार जैसे कई महत्वपूर्ण उपचुनाव में जीत दिलाने में इनकी भागीदारी और रणनीति बहुत मूल्यवान है।
पार्टी को एकजुट करके गुजरात में अहमद पटेल को राज्यसभा चुनाव जिताने में भी इनकी भूमिका कांग्रेस ने व्यापक रूप से इसकी सराहना की थी। अगर राजनीतिक कैरियर है और विवाद ना हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता। और जब राजनेता इतना अच्छा हो, इतना सुलझा हुआ हो और इतनी उपलब्धियां उसके पास हो और उनकी एक महत्वपूर्ण भूमिका हो जो राजनीति को अच्छे से समझते हैं, तो विवाद ना हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता। तो विवादों की बात करें तो 2 अगस्त 2017 को बेंगलोर में शिव कुमार के आवास और कार्यालय पर कथित कर अनियमितताओं के संबंध में आयकर विभाग ने छापा मारा था। बेंगलुरु के बाहरी इलाके में बिदादी में ईगल्टन गोल्फ रिजॉर्ट पर भी छापा मारा गया, जहां अक्सर शिव कुमार आते जाते थे। उनके भाई डी के सुरेश के मालिक थे। नई दिल्ली, बेंगलुरु, मैसूर, चेन्नई और शिव कुमार के गृह नगर कनकपुरा में सड़सठ स्थानों पर 80 घंटों की अवधि में 300 अधिकारियों द्वारा तलाशी ली गई। यह पता चला कि शिव कुमार के दिल्ली स्थित आवास से 8 करोड़ और अन्य स्थानों से 2 करोड़ जब्त किए गए। छापे के दौरान सुरक्षा प्रदान करने के लिए केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के कर्मियों को बुलाया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गुजरात विधानसभा के 44 सदस्यों द्वारा पार्टी के कई विधायकों के भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने से पहले रिजोर्ट में ठहरने के बाद छापेमारी की गई थी। राज्यसभा चुनाव के लिए जो तब ये मुद्दा था। छापे 5 अगस्त को समाप्त हुए और कथित तौर पर लगभग 300 करोड़ को अघोषित आय बरामद की गई। उन्हें और उनके सहयोगियों को अग्रिम जमानत दे दी गई। 3 सितंबर 2019 को उन्हें मनी लॉन्ड्रिंग और इनकम टैक्स चोरी के आरोप में भी गिरफ्तार किया गया था। उन्होंने कर्नाटक की भाजपा सरकार द्वारा किए गए आरोपों आधारहीन और राजनीति से प्रेरित बताया है और मनी लॉन्ड्रिंग मामले में इन्होंने ईडी का सम्मन भी दिया गया है, क्योंकि और दस्तावेज भी उसके लिए मांगे गए हैं। तो ये थे दोस्तों आप सभी लोगों के लिए पूरी इंफॉर्मेशन डी के शिवकुमार के जरिए। उन्नीस का एक ऐसा इलेक्शन था जो उन्होंने हारा और जब से लेकर अपनी ये सीट पर उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार चार, दो हज़ार आठ, दो हज़ार तेरह और 2018 और अब 2023, तो इन्होंने जीत ही जीत हासिल की है। तो ये थी दोस्तों आप सभी लोगों के लिए इससे जुड़ी सभी खबरें। इसी तरीके से और किसी के बारे में अगर आप पूरी जानकारी चाहते हैं या इसी तरीके की और न्यूज़ से आप अपडेटेड रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक ध्यान रखिए अपना, स्वस्थ रहिए।